कर दिखाने का मौका जब भी किस्मत देती है, गिन के तैयारी के दिन तुझको मोहलत देती है, मांगती है लागत में तुझसे हर बूंद पसीना, पर मुनाफा बदले में ये जान ले बेहद देती है। अरे बंदे की मेहनत को किस्मत का सादर प्रणाम है प्यारे, दंगल दंगल। नमस्कार साथियों, मैं डॉक्टर आयुष पारीक आपके सामने लेके आया हूं दंगल का VIDEO SOLUTION, और उम्मीद है कि बहुत अच्छे जा रहे होंगे दंगल, और क्यों ना जाए दंगल आपके बहुत अच्छे, क्योंकि हमने बहुत अच्छी मेहनत की है। पिछले चार महीनों से हम लगातार टेस्ट दे रहे हैं, तेरह हजार से ज्यादा क्वेश्चन हम लोग सॉल्व कर चुके हैं। हर दिन हम लोग रात को बारह-बारह बजे तक कैंप में पढ़ते हैं, तो क्यों ना जाएंगे हमारे दंगल अच्छे। जब जब आप डिमोटिवेट हुए हो तब तब बॉस आपके साथ खड़े थे, सारी टीम आपके साथ खड़ी थी, और यही इसका परिणाम है जो आपका रिजल्ट आएगा उस दिन। आपकी ये सारी मेहनत जो आपने की है और हमने की है, और हमें ये मुनाफा बहुत ज्यादा मिलेगा, बहुत बदले में हमें जो खुशी मिलेगी पूरी टीम को और हमारी पूरे आपके सभी के पेरेंट्स को, और मतलब मैं क्या कहूं, मैं उस पल की कल्पना भी नहीं कर सकता, क्योंकि मुझे उम्मीद है कि बहुत अच्छा रिजल्ट आने वाला है, क्योंकि इतनी मेहनत के बाद रिजल्ट ये मान लेना आएगा ही आएगा, और ऐसा रिजल्ट आएगा कि पूरी दुनिया, पूरा हिंदुस्तान उस रिजल्ट को याद रखेगा। तो साथियों, ज्यादा समय नहीं लेता आपका, स्टार्ट करते हैं हम VIDEO SOLUTION. तो देखिए, ZOOLOGY का पेपर है। ये पेपर जो है डिजाइन इस तरीके से किया गया है कि हम, हम हर टॉपिक को टच करते हुए उसे रिवाइज करते हुए चले, ठीक है ना। एनसीईआरटी के जितने भी पॉइंट्स हैं हम उन्हें अच्छे से देखते हुए चले, और पर्टिकुलरली हम हर टॉपिक को टच करते हुए चले और रिवीजन करते हुए चले। तो ये पेपर आपको एक तरीके से एनसीईआरटी रिवाइज करवाने में क्या करेगा, मदद करेगा। तो चलिए बिना किसी टाइम वेस्ट किए सॉल्यूशन स्टार्ट करते हैं। चलिए स्टूडेंट, पहले क्वेश्चन की तरफ बढ़ते हैं। ये क्वेश्चन एनिमल किंगडम से लिया गया है। फिगर वाले क्वेश्चंस जो होते हैं वो आपको थोड़ा सा टॉपिक को एक बार देखने में मदद करते हैं। जैसे कि देखिए स्टूडेंट्स, ये फिगर जो है ये आपके फाइलम पोरीफेरा से लिया गया है, और फिगर देखते ही आपको पता चल गया होगा कि एनसीईआरटी के साइड में जो तीन डायग्राम बन रहे हैं स्पंजेस के, उनमें से एक का डायग्राम है। और ये किसका डायग्राम है, क्या पूछा है इस क्वेश्चन में? ये पूछा है कि ये जो चित्र है, ये जो फिगर है, वो किस एनिमल से संबंधित है। तो किससे संबंधित है वो? साइकॉन से संबंधित है। साइकॉन किसका एग्जाम्पल हो गया? पोरीफेरा का। पोरीफेरा का स्पेसिफिक कैरेक्टर क्या होता है? Water canal system. ध्यान रखना, कंफ्यूज मत हो जाना। इकाइनोडर्मेटा में क्या पूछेगा? वाटर वेस्कुलर या वाटर ट्रांसपोर्ट। इनमें क्या है? Water canal system. Cellular level का ऑर्गेनाइजेशन इनमें हमें देखने को मिलेगा, ठीक है ना स्टूडेंट्स। तो ये फिगर, इसमें फर्स्ट आंसर जो है बिना किसी ऑप्शन सोचे समझे ठीक हो गया होगा आप सभी का। गोरगोनिया हो नहीं सकता, टीनोप्लाना और अर्थवर्म का तो सवाल ही पैदा नहीं होता। तो पहले क्वेश्चन का 101 का सही आंसर कौन सा हो जाएगा हमारा? ऑप्शन नंबर ए। आगे चलते हैं, देखिए नेक्स्ट क्वेश्चन जो है स्टूडेंट्स, अगर हम लोग इसको देखें तो आपसे क्या पूछा है, इनकरेक्ट पेयर पूछा है। ये क्वेश्चन मैंने इसलिए दिया है कि एक हेमिकॉर्डेटा जो हिंदी की एनसीईआरटी है उसके अंदर गलत दे रखा है, तो वो आप लोग अभी तक आपको पता होगा, सभी ने सही कर लिया होगा, तो वो पॉइंट थोड़ा सा हम टच कर ले। तो देखो सबसे पहले खुला परिसंचरण तंत्र, ये बात जो है वो क्या है, सही है, ठीक है ना। खुला परिसंचरण तंत्र होता है, ओपन सर्कुलेटरी सिस्टम होता है। परिसंचरण तंत्र या सर्कुलेटरी सिस्टम की अगर मैं बात करूं स्टूडेंट्स, तो देखिए सर्कुलेटरी सिस्टम में एक चीज ध्यान रखना कि हमारा जो फाइलम है, हमारा जो फाइलम है एनिलिडा, एनिलिडा से हमारा सर्कुलेटरी सिस्टम ओरिजिनेट हुआ। इससे पहले हम सर्कुलेटरी सिस्टम की बात नहीं करेंगे। एनिलिडा से हम चलें कहां तक, कॉर्डेटा तक, ठीक है। तो देखो एनिलिडा में कौन सा वाला सर्कुलेटरी सिस्टम होगा, क्लोज्ड। एनिलिडा के बाद अगर हम लोग आगे चलें तो इसके बाद हमारा फाइलम कौन सा आएगा, आर्थ्रोपोडा। उसके बाद कौन सा आएगा, मोलस्का। फिर कौन सा आएगा आपका, इकाइनोडर्मेटा। और फिर कौन सा आएगा, हेमिकॉर्डेटा। तो देखिए स्टूडेंट्स, आर्थ्रोपोडा जो है, आर्थ्रोपोडा के अंदर किस तरह का सर्कुलेटरी सिस्टम आपको देखने को मिलेगा, आर्थ्रोपोडा के अंदर कैसा मिलेगा स्टूडेंट्स, आर्थ्रोपोडा के अंदर आपको कैसा देखने को मिलेगा, ओपन सर्कुलेटरी सिस्टम देखने को मिलेगा। मोलस्का के अंदर अगर हम एक एक्सेप्शन को देखें, सिफेलोपोड्स जो होते हैं, सिफेलोपोड्स को अगर हम हटा दें तो बाकी के जितने भी मोलस्क हैं उनमें भी हमें कैसा सर्कुलेटरी सिस्टम देखने को मिलेगा स्टूडेंट्स, ओपन सर्कुलेटरी सिस्टम देखने को मिलेगा। हालांकि इसमें एक्सेप्शन के तौर पर कौन आ गया, एक्सेप्शन के तौर पर यहां पर आ गया आपके कौन, सिफेलोपोड्स, ठीक है। उसके बाद इकाइनोडर्मेटा में जो वेस्ट सर्कुलेटरी सिस्टम होता है वो हाईली रिड्यूस्ड हो जाता है, पर अगर जिनमें भी मिलेगा तो इनमें भी कैसा मिलेगा, ओपन देखने को मिलेगा, ठीक है। और हेमिकॉर्डेटा के अंदर भी हमें कैसा देखने को मिलेगा, ओपन सर्कुलेटरी सिस्टम देखने को मिलेगा। क्लोज सर्कुलेटरी सिस्टम हमें नहीं देखने को मिलेगा। कैसा परिसंचरण तंत्र होगा? खुले प्रकार का। इंग्लिश के एनसीईआरटी में जो दे रखा है वो सही है, तो इसलिए खुला परिसंचरण तंत्र या ओपन सर्कुलेटरी सिस्टम हेमिकॉर्डेटा एकदम सही है। आगे चलते हैं, नेक्स्ट है देखिए मिक्सिन। क्या पूछा है? मिक्सिन की बात कर रहा है और मिक्सिन को क्या बता रहा है? सत्य मछली। देखिए जो मिक्सिन है वो किसकी मेंबर है? मिक्सिन है साइक्लोस्टोमेटा। आपको ध्यान होगा हम लोगों ने एग्नेथा को डिवाइड किया, जो उसमें जो क्लास आती है उसका नाम है साइक्लोस्टोमेटा, और इधर गैंथोस्टोमेटा को जब हम डिवाइड करते हैं तो उसमें क्लास आती है सुपर क्लास स्पीसीज और सुपर क्लास टेट्रापोडा। तो जो सुपर क्लास स्पीसीज के मेंबर होंगे वही वास्तव में ट्रू फिशेज होंगी, यानी कि सत्य मछलियां होंगी। उनको छोड़ करके कोई भी मछली आपके एग्जाम में आए वो कैसी माननी है हमें? फॉल्स फिश माननी है। तो क्योंकि ये साइक्लोस्टोमेटा की मेंबर है इसलिए मिक्सिन सत्य मछली नहीं है, इसलिए हमारा गलत यहीं पे हो जाता है। ट्राइगॉन बिल्कुल एग्जाम्पल हो गया ये आपके कॉन्ड्रिक्थीज का, स्टिंगरे एकदम सही बात है। कॉर्वस भी किसका साइंटिफिक नेम हो गया? क्रो का। तो इसमें भी अगर हम लोग देखें तो सही ऑप्शन कौन सा हो गया हमारा? आपसे गलत पूछा है तो गलत कौन सा दे रखा है? सेकंड ऑप्शन जो है वो गलत दे रखा है, इसलिए आंसर कौन सा हो गया इसमें? Second option. चलिए आगे चलते हैं। चलिए नेक्स्ट क्वेश्चन है क्वेश्चन नंबर 103, मैच द फॉलोइंग का क्वेश्चन है। हमेशा ध्यान रखिएगा मैच द फॉलोइंग क्वेश्चन में वो बच्चों वाली हरकतें नहीं करनी कि आप इसको है ना इससे मिला रहे हो, ये लाइन खींच रहे हो। आपको ओएमआर भरना है और सही ऑप्शन सेलेक्ट करना है। तो इसमें क्या है, जो आप मैच कर रहे हो उसके सामने ही सही आंसर लिख दो। जैसे कि मैं बात करूं ओपरक्यूलम, ओपरकुलम या फिर प्रच्छद जिसे हम लोग कहते हैं, तो अगर हम लोग देखें इधर तो ओपरकुलम किसमें देखने को मिलेगा आपको? ऑस्टिक्थीज में देखने को मिलेगा, यानी कि अस्थिल मछलियों में देखने को मिलेगा। तो ए के सामने क्या आ जाएगा? फोर्थ। पैरापोडिया, पैरापोडिया आपको पता है नेरीज यानी एक्वेटिक एनालिड्स में देखने को मिलेगा। तो पैरापोडिया के सामने हमारा करेक्ट मैचिंग कौन सी हो गई? Number third. Choanocytes, choanocytes किसका स्पेसिफिक फीचर है? जो कैनाल्स को और स्पंजोसील को लाइन करके रखता है, ये किसमें देखने को मिलेंगे? कोइनोसाइट्स टाइप की कोशिकाएं हमें पोरीफेरा में देखने को मिलेंगी। तो सी के सामने हमारा कौन सा आ जाएगा? सेकंड। रेडुला आपको पता है रेती जिह्वा जिसे हम लोग कहते हैं, ये एक रेस्पिंग ऑर्गन है और किसमें मिलता है? मोलस्का में देखने को मिलता है। तो रेडुला के सामने कौन सा आ जाएगा आपका? फर्स्ट। कॉम्ब प्लेट्स की बात करें, कंघक जो इनके हम कहते हैं कॉम्ब प्लेट्स, कंघक पट्टियां जो एट रोज की सीलिएटेड रोज होती हैं, वो किन में देखने को मिलेगा आपको? टीनोफोरा के मेंबर्स में देखने को मिलेगा। तो इसलिए ई के सामने कौन सा आ जाएगा? फिफ्थ। तो हमारा सही, अब यहाँ से आपको आंसर देखना है फोर थ्री टू वन फाइव। तो फोर से स्टार्ट नहीं हो रहा तो पहला गलत हो गया, ये भी फोर से स्टार्ट नहीं हो रहा तो गलत हो गया, फोर से स्टार्ट नहीं हो रहा तो गलत हो गया। तो देखो four three two one five, तो सही आंसर हमारा कौन सा हो गया? Option number fourth is the correct answer. तो वन जीरो थ्री में, वन जीरो थ्री में हमारा सही आंसर कौन सा हो गया? Fourth option.
ठीक है, चलिए नेक्स्ट क्वेश्चन की तरफ चलते हैं। नेक्स्ट क्वेश्चन में भी देखिए, इस क्वेश्चन, ये एक एनसीईआरटी की लाइन है, इस क्वेश्चन को ध्यान से देखिएगा। अंडर प्रोडक्शन ऑफ हार्मोन्स, यानी कि हार्मोन्स के द्वारा जो अंडर प्रोडक्शन है, जो हार्मोन्स है जो बेसिकली कम, अ, अमाउंट में रिलीज हो रहे हैं, अगर उनका प्रोडक्शन कम है, कौन सी ग्लैंड के द्वारा जो एल्टर करते हैं कार्बोहाइड्रेट मेटाबॉलिज्म को और उनके कारण एक्यूट वीकनेस और फैटीग होता है और एक डिजीज हो जाती है। तो यहाँ पर एनसीईआरटी में डिजीज का नाम मेंशन है और वो डिजीज जिसकी वजह से होती है वो ऑप्शन हमसे पूछा है। तो देखिए एड्रिनल ग्लैंड, सुप्रारीनल ग्लैंड जो है उसके दो पार्ट होते हैं, एड्रिनल कॉर्टिक, अ, कॉर्टेक्स और एड्रिनल मेडुला। तो जो कॉर्टेक्स वाला पार्ट है वो सीक्रेट करता है, देखिए ये एड्रिनल ग्लैंड है, एड्रिनल ग्लैंड के कितने पार्ट्स हो गए? दो पार्ट्स है। पहला जो पार्ट है इसे हम कहते हैं कॉर्टेक्स और दूसरा पार्ट हमारा क्या कहलाता है? मेडुला। जो मेडुला होता है ना वो सेंट्रल रीजन होता है और कॉर्टेक्स वाला जो पार्ट होता है वो कैसा रीजन होता है, इसे हम कहते हैं पेरीफेरल, पेरीफेरल रीजन होता है। कॉर्टेक्स से जो हार्मोन सीक्रेट होते हैं, कॉर्टेक्स के पार्ट की तीन लेयर होती है, कौन कौन सी? जी एफ आर, और इनके आगे शब्द लग जाता है जोना। जोना मतलब जोन्स, तीन जोन होती है इसकी, तीन क्षेत्र होते हैं इस वलकुट वाले भाग के अंदर, और वो कौन कौन से होते हैं? जी एफ आर यानी zona glomerulosa, zona fasciculata, zona reticularis. G F R से आप लोग याद रख सकते हो। और इनके द्वारा जो हार्मोन स्रावित किया जाता है या इनके द्वारा जो हार्मोन्स का जिनका सिक्रेशन किया जाता है उसे हम लोग कहते हैं क्या, वो हार्मोन्स कैसे नेचर के होते हैं, वो स्टीरॉइडल नेचर के होते हैं, इसलिए इनके द्वारा सीक्रेट किए गए हार्मोन्स को बोला जाता है, देखो क्या बोला जाएगा इन्हें, कॉर्टिकॉइड्स। देखो कॉर्टी मींस कॉर्टेक्स और ऑइड्स का मतलब यहां पर कौन सा हो गया, स्टेरॉइड्स। ठीक है, तो कॉर्टिकॉइड्स जो हैं वो तीन प्रकार के हो जाते हैं, मिनरलोकॉर्टिकॉइड्स, ग्लूकोकॉर्टिकॉइड्स जिसमें मेनली कॉर्टिसोल होता है, और सेक्स कॉर्टिकॉइड्स। तो यहाँ पर कॉर्टिकॉइड्स के रिगार्डिंग अगर उनका प्रोडक्शन कम हो जाएगा, कार्बोहाइड्रेट मेटाबॉलिज्म यानी कहीं ना कहीं कॉर्टिसोल के रिगार्डिंग ये बात कर रहे हैं, तो ये कौन सा पार्ट सीक्रेट करेगा, कौन सा वाला सीक्रेट करेगा? एड्रिनल कॉर्टेक्स सीक्रेट करेगा। तो अगर एड्रिनल कॉर्टेक्स से जो हार्मोन्स हैं उनका अंडर प्रोडक्शन होगा तब हमारी ये डिजीज हो जाएगी। इसलिए इसमें सही आंसर कौन सा चला गया? सेकंड चला गया, क्योंकि यहाँ पर आपसे बीमारी का नाम नहीं पूछा, यहाँ पर आपसे पूछा है ग्लैंड का नाम, यानी कि किस ग्लैंड से निकलने वाले हार्मोन के अंडर प्रोडक्शन से वो हार्मोन्स जो कार्बोहाइड्रेट मेटाबॉलिज्म को कंट्रोल करते थे और जिनके कारण एक्यूट वीकनेस हो गया, थकान, इस तरह के सिम्टम्स आएंगे, तो वो कौन सा पार्ट है? सही आंसर कौन सा हो गया? एड्रिनल कॉर्टेक्स हो गया। ठीक है स्टूडेंट्स, आगे चलते हैं। देखिए ये बहुत इजी सा क्वेश्चन है, इसमें लिखने की कुछ जरूरत नहीं है। थाइमस ग्लैंड किसका सिक्रेशन करता है? थाइमस ग्रंथि जो होती है उसे हम हमारी प्रतिरक्षा का ताज भी कहते हैं। ये एक प्रकार का लिम्फॉइड ऑर्गन भी है। और थाइमस ग्लैंड जो होता है, जो प्रोटीन और पेप्टाइड हार्मोन्स का ग्रुप बनाता है, उन्हें हम कहते हैं थाइमोसिन्स। थाइमस ग्लैंड के बारे में और इंफॉर्मेशन आपको क्या ध्यान रखनी है, जो एनसीईआरटी में लिखा हुआ है इलेवेंथ की में और ट्वेल्थ के एनसीईआरटी में जो इम्यून सिस्टम के रिलेटेड भी पॉइंट्स है वो भी आपको ध्यान रखने हैं। यहाँ पर क्या होता है, मैचुरेशन होता है। लिम्फोसाइट्स जो हैं वो बनती हैं बोन मैरो में, उनमें से जो लिम्फोसाइट माइग्रेट हो जाती हैं और जिनमें एंटीजन्स को पहचानने की उसमें क्षमता विकसित होती है या एंटीजन से फाइट करने की जो कैपेबिलिटी डेवलप हो पाती है वो किस में हो पाती है, थाइमस ग्लैंड में जाकर के हो पाती है। तो उन लिम्फोसाइट्स को बोला जाता है टी लिम्फोसाइट्स, और जो बोन मैरो में रहकर के ये काम करती है उन्हें कहा जाता है B lymphocyte. T for thymus gland. और टी लिम्फोसाइट्स में इनका डिफरेंशिएशन हो जाता है, टी हेल्पर हो गया, टी साइटोटॉक्सिक हो गई, टी मेमोरी हो गई। तो इसीलिए जो टी टी वर्ड लग रहा है इसका बेसिकली मीनिंग कौन सा है, थाइमस ग्लैंड मीनिंग है। तो थाइमस ग्लैंड में जो हार्मोन सीक्रेट किए जाते हैं थाइमस ग्लैंड के द्वारा उन्हें कहा जाता है थाइमोसिन्स। इसीलिए इसमें सही आंसर कौन सा चला जाएगा students, first option is the correct answer. तो स्टूडेंट्स क्वेश्चन नंबर 106, 106 में आपके सामने यहाँ पर चार ऑप्शंस हैं, 1 2 3 4। चार ऑप्शंस में से क्या पूछा है आपसे, करेक्ट ऑप्शन पूछा है। यदि ए का क्या होगा, विध्रुवण होगा, या फिर ए का क्या होगा, डीपोलराइजेशन होगा। तो आप सबसे पहले समझिए, एक्सोलीमा होती है, एक्सोलीमा यानी एक्सॉन की प्लाज्मा मेम्ब्रेन, जब वो किसी भी प्रकार के इंपल्स का कंडक्शन नहीं कर रही होती तो क्या होता है, बाहर की तरफ तो कैसा चार्ज होता है, पॉजिटिव, अंदर की तरफ कैसा होता है, नेगेटिव। ऐसा क्यों होता है? क्योंकि बाहर की तरफ तो पोटेशियम आयंस ज्यादा होते हैं और सॉरी बाहर की तरफ जो होता है वो सोडियम आयंस ज्यादा होते हैं और सेल के अंदर पोटेशियम आयन ज्यादा होते हैं, पर एनायंस भी ज्यादा होते हैं। तो इसीलिए ओवरऑल एक्सोलीमा के बाहर की तरफ तो चार्ज हो जाता है पॉजिटिव और अंदर हो जाता है नेगेटिव। इसी स्टेज में जब एक्सोलीमा के दोनों तरफ पोल्स बन जाते हैं, बाहर की तरफ प्लस अंदर की तरफ माइनस, तो इस कंडीशन को हम क्या कहते हैं, पोलराइज्ड।
जब भी कोई स्टिमुलस आता है और वो स्टिमुलस थ्रेशोल्ड स्टिमुलस है, तो वो क्या करवाता है, उस पर्टिकुलर पार्ट की सोडियम की वोल्टेज गेटेड चैनल को खुलवा देता है, जिसके कारण से बहुत सारा सोडियम बाहर से अंदर आता है। और जब बाहर से अंदर सोडियम आता है तो वो पार्ट कैसा हो जाता है, वहां पे पोलरिटी चेंज हो जाती है, यानी कि वो कैसा हो जाता है, डीपोलराइज हो जाता है। तो यही यहां पर सेम हुआ, ए पे सोडियम अंदर आ रहा है, मतलब यहां पर ए का क्या हो गया, डीपोलराइजेशन हो गया। तो ए का डीपोलराइजेशन हो गया तो पोलरिटी चेंज हो गई, अंदर आप देखिए कैसा चार्ज आ गया, प्लस, और बाहर कैसा चार्ज आ गया, माइनस। ठीक है, तो ये वाला बी है हमारा, बी अभी भी कैसा है, पोलराइज्ड है। ए तो कैसा हो गया, डीपोलराइज्ड, और बी अभी भी कैसा है, पोलराइज्ड, यानी ए का तो क्या हो रखा है, विध्रुवण, और बी अभी भी कैसा है, ध्रुवित अवस्था में। तो अब हमें ये क्वेश्चन ZOOLOGY का है ही नहीं, अगर आपको फिजिक्स भी आती है तो ये क्वेश्चन सॉल्व हो जाएगा। आपको पता है कि हमेशा जो मूवमेंट है करंट का वो कहां से कहां होता है, वो प्लस से माइनस की तरफ होता है। तो ध्यान से देखिए, पहले ऑप्शन में माइनस से प्लस की तरफ ये वेव को ले जा रहा है और सेकंड अंदर की तरफ, ये एक्सोलीमा के अंदर का टाइप है, ये एनसीईआरटी से ही उठाया हुआ डायग्राम है। तो ये अंदर से प्लस के माइनस को ले जा रहा है, ये अंदर से प्लस माइनस को ले जा रहा है और बाहर से माइनस से प्लस को ले जा रहा है। तो ये देखिए बाहर वाला जो है ये गलत हो जाने के कारण फर्स्ट ऑप्शन हमारा गलत हो जाएगा। ठीक है, सेकंड ऑप्शन को देखिए, सेकंड ऑप्शन में ये सही कर रहा है, प्लस से माइनस की तरफ जा रहा है, पर अंदर की तरफ माइनस से प्लस जा रहा है, गलत बात हो गई, तो ये ऑप्शन भी यहाँ पर गलत हो गया। थर्ड पे देखिए, डिपोलराइजेशन हुआ, ए, ए पे बाहर माइनस आ गया, अंदर प्लस आ गया, ये अभी भी पोलराइज्ड है इसलिए बाहर प्लस है अंदर माइनस है, ये सेम अंदर प्लस है बाहर माइनस है, क्योंकि ए का क्या हो गया, डिपोलराइजेशन, ये अभी भी पोलराइज्ड है इसलिए अंदर माइनस है बाहर की तरफ क्या है, प्लस है। तो कहां से कहां मूव करेगा करंट, बाहर की तरफ देखिए प्लस से माइनस बिल्कुल सही दे रखा है, अंदर भी प्लस से माइनस सही दे रखा है, अंदर प्लस से माइनस और बाहर की तरफ भी प्लस से माइनस, यानी जो थर्ड ऑप्शन है हमारा यहाँ पर एकदम फ्रेशली देख लीजिए, प्लस से माइनस जा रहा है, प्लस से माइनस जा रहा है, प्लस से माइनस, प्लस से माइनस, तो ये एकदम सही तरह से रिप्रेजेंट कर रहा है। और वहीं फोर्थ ऑप्शन को देखोगे आप लोग तो फोर्थ ऑप्शन में माइनस से प्लस भेज दिया, इसलिए ऑप्शन हो गया हमारा गलत, माइनस से प्लस, प्लस से माइनस, और इधर वापस माइनस से प्लस भेज दिया जो कि फर्स्ट ऑप्शन से मैच नहीं भी हो रहा, इसलिए फोर्थ ऑप्शन हो जाता है गलत। तो एक्सॉन के अंदर तो जाती है हमारी एक्शन पोटेंशियल की वेव, उसी को हम नर्व इंपल्स कहते हैं। नर्व इंपल्स क्या है? ए पार्ट पर जब पोलरिटी चेंज हुई तो यहां पर पैदा होगा एक्शन पोटेंशियल। अब ये एक्शन पोटेंशियल आगे जा रहा है, किस पर जा रहा है, बी पर, बी से कहां जाएगा, सी पर, ऐसे आगे बढ़ता जाएगा। और इसी एक्शन पोटेंशियल का इस तरह से आगे बढ़ना ही क्या कहलाता है, आपका नर्व इंपल्स कहलाता है, यानी conduction of action potential is known as nerve impulse. तो कहीं ना कहीं हम कह सकते हैं कि एक्शन पोटेंशियल का ही दूसरा नाम क्या है, नर्व इंपल्स। तो इसीलिए सही ऑप्शन अगर हम लोग देखें 106 में तो सही ऑप्शन हो गया हमारा थर्ड ऑप्शन। चलिए आगे चलते हैं।
देखिए इस क्वेश्चन को ध्यान से देखें अगर हम लोग, निम्न चित्र को ध्यान में रखते हुए सही विकल्प का चयन कीजिए। Refer to the given diagram and choose the correct option accordingly. A, B, C three parts दे रखे हैं। ए पे आपको पता है कि ए पर कौन है, ए पर है ब्रेन, ए पर कौन है मस्तिष्क, बी पर कौन है स्पाइनल कॉर्ड, बी पर कौन है स्पाइनल कॉर्ड, और सी पर कौन है, सी पर है नर्व्स। सी पर हो गई नर्व्स, बी पर हो गई स्पाइनल कॉर्ड और ए पे हो गया ब्रेन। तीन चीजें हैं, इनके रिगार्डिंग हमें सही आंसर बताना है। C is the major site of information processing, गलत बात हो गई। ये बात एनसीईआरटी में किसके लिए दे रखी है, ब्रेन के लिए दे रखी है। सी तो नर्व्स है, तो फर्स्ट ऑप्शन तो हो गया गलत। आपको पूछा क्या है, सही विकल्प, यानी कि आपको करेक्ट बताना है, ठीक है। आ जाओ, ए बी सी सीएनएस का पार्ट बता रहा है, एबीसी केंद्रीय तंत्रिका, तो गलत बात हो गई। सी तो नर्व्स है, नर्व्स क्या बनाएँगी, पेरिफेरल नर्वस सिस्टम बनाएँगी, परिधीय तंत्रिका तंत्र बनाएँगी, तो ये बात भी क्या हो जाती है, गलत हो जाती है हमारी। तीसरा, सी तंत्रिकाओं को प्रदर्शित करता है, सी किसको रिप्रेजेंट कर रहा है, नर्व्स को, बिल्कुल सही बात है। तो थर्ड ऑप्शन पे ही हमें हमारा आंसर मिल गया। फिर भी फोर को पढ़ लेते हैं। बी को कंपोनेंट बता रहा है पीएनएस का, बल्कि बी तो स्पाइनल कॉर्ड है, बी तो किसका कंपोनेंट होना चाहिए, सीएनएस का होना चाहिए, और सी को बता रहा है सीएनएस का, तो ये बात गलत हो गई। सी किसका कंपोनेंट है, पीएनएस का कंपोनेंट है। इसी वजह से अगर हम इस क्वेश्चन को देखें तो जो हमारा थर्ड ऑप्शन है वो एकदम सही तरह से रिप्रेजेंट कर रहा है, इसलिए आंसर भी क्या होगा इसमें 107 में third option is the correct answer. चलिए आगे चलते हैं। चलिए ये क्वेश्चन मैच द फॉलोइंग का है स्टूडेंट्स। देखिए गाउट का मतलब क्या होता है, गाउट का मतलब हो जाता है, गाउट एक प्रकार की डिजीज है जिसमें जॉइंट्स में यूरिक एसिड का एक्यूमुलेशन हो जाता है, यानी कि जोड़ों में यूरिक अम्लों के कणों का जमाव। तो ए पर आपका आ जाएगा फर्स्ट। संधिशोथ यानी आर्थराइटिस, आर्थराइटिस आर्थ्रोज वर्ड का मतलब हो गया जॉइंट्स, आइटिस लग जाए किसी के पीछे एज ए सफिक्स के तौर पर तो उसका मतलब हो जाता है इन्फ्लामेशन। तो आर्थराइटिस का मतलब क्या हो गया, इन्फ्लामेशन ऑफ जॉइंट्स। तो बी पे क्या हो गया आपका, थर्ड ऑप्शन। और सी पर हो गया अस्थि सुशीलता यानी ऑस्टियोपोरोसिस। तो ऑस्टियोपोरोसिस का क्या मीनिंग हो गया? ऑस्टियोपोरोसिस किसकी वजह से हो जाता है? अगर हमें इनमें से सेलेक्ट करना हो तो फीमेल्स में ईस्ट्रोजन की कमी से ऑस्टियोपोरोसिस देखने को मिलता है। तो सी पर हमारा हो गया सेकंड, यानी कि one third two, one second third हो गया, इसलिए गलत हो गया। ये सेकंड से स्टार्ट हो रहा है, गलत हो गया। ये सेकंड से स्टार्ट हो रहा है, गलत हो गया। वन थर्ड टू, यही हमारा सही आंसर है। तो fourth option is the correct answer in question number 108। आगे चलते हैं। देखिए किसको छोड़कर सभी स्थलों में साइनोवियल जॉइंट्स, इसमें से क्या है कि तीन तो साइनोवियल जॉइंट्स के एग्जांपल है और एक किसी दूसरे टाइप का एग्जांपल है। तो अगर हम देखें नी जॉइंट, तो नी जॉइंट साइनोवियल जॉइंट का एग्जांपल है। एटलस और एक्सिस में भी कौन सा जॉइंट है? साइनोवियल जॉइंट है, ठीक है ना। एटलस और एक्सिस पाइवट। और शोल्डर जॉइंट जो है, शोल्डर जॉइंट भी बॉल एंड सॉकेट किसका एग्जांपल है? साइनोवियल जॉइंट का। पर आप प्यूबिक सिम्फाइसिस को देखोगे, जो प्यूबिक बोन जो है हमारी पेल्विक ग्रिडल में, उनका जो जॉइंट है वो कैसा जॉइंट है? वो कार्टिलेजिनस जॉइंट का एग्जांपल है। इसी वजह से 109 में हमारा सही ऑप्शन जो कि साइनोवियल जॉइंट नहीं है वो कौन सा हो जाता है? आपका फोर्थ ऑप्शन हो जाता है। कौन सा वाला हो जाता है? फोर्थ ऑप्शन। किसको छोड़कर दिए गए सभी स्थलों में साइनोवियल संधियां पाई जाती है? तो the synovial joints are found in all the listed location except, तो किसको छोड़ करके? प्यूबिक सिम्फाइसिस को छोड़ करके बाकी सभी में कैसा जॉइंट है? साइनोवियल जॉइंट है। तो इसलिए करेक्ट आंसर कौन सा हो गया इसमें? फोर्थ ऑप्शन। चलिए आगे चलते हैं। The part of human ear associated with body balance, यानी हमारे कान का कौन सा पार्ट बैलेंस का काम करता है। तो आपको मैं फटाफट से बताऊं, हमारे कान के तीन पार्ट हैं, external ear, middle ear, internal ear. Internal ear के फिर से दो पार्ट हैं, ऊपर की तरफ वेस्टिबुलर एपरेटस और नीचे की तरफ कौन हो गया? कॉक्लिया। कॉक्लिया आपको पता है हियरिंग के लिए काम आता है। वेस्टिबुलर एपरेटस के अंदर सेमी सर्कुलर कैनाल्स हैं, उनमें है क्रिस्टा एम्पुलरिस और ऑटोलिथ ऑर्गन, यूट्रिकल और सेक्यूल जिसमें है मैक्यूली, वो तो बनाएगा स्टैटिक बैलेंस, और सेमी सर्कुलर कैनाल में जो क्रिस्टा एम्पुलरिस है वो बनाएगी डायनेमिक बैलेंस। तो हमें तो चार ऑप्शन है, चारों में से ये बताना है कि बैलेंसिंग का काम कौन सी वाली ऑप्शन में दे रखा है। तो देखो पहले ऑप्शन में ही हमें पता चल गया कि बैलेंसिंग से एसोसिएटेड कौन सा पार्ट हो गया, semi circular canal. Organ of Corti सुनने से संबंधित है, कॉक्लिया सुनने से संबंधित है, और टिम्पेनम ईयर ड्रम तो सुनने से संबंधित है। तो सही आंसर हमें यहाँ पर कौन से ऑप्शन में मिल गया, फर्स्ट ऑप्शन में। इसलिए 110 का करेक्ट ऑप्शन कौन सा हो गया, first option is the correct answer. आगे चलते हैं। मोटे तंतु का एकलकी घटक है, मोनोमरिक फॉर्म पूछिए थिक फिलामेंट की। तो आपको पता है स्टूडेंट्स हमारे सामने दो प्रकार के फिलामेंट्स होते हैं। एक तो कौन सा फिलामेंट होता है, एक तो है आपका थिक और एक है थिन। थिक फिलामेंट की मैं मोनोमेरिक, ये दोनों के दोनों आपके, अ, अ, बेसिकली देखा जाए तो ये पॉलीमेरिक प्रोटीन है, यानी कि जो मोनोमर से मिलने से बने हैं। एक्टिन की बात करूँ, थिन फिलामेंट कौन सा वाला होता है? थिन फिलामेंट होता है एक्टिन, और थिक फिलामेंट कौन सा होता है? मायोसिन। तो मायोसिन की जो मोनोमरिक यूनिट है वो कौन सी होती है? इसकी जो अगर हम देखें मोनोमरिक यूनिट जो है वो इसकी क्या कहलाएगी? मीरो मायोसिन। और वहीं मैं एक्टिन की बात करूँ तो ये किस, इसकी यूनिट कौन सी होती है? F actin. तो आपसे किसकी पूछी है? थिक फिलामेंट की पूछी है। तो फर्स्ट ऑप्शन में ही देखो मीरोमायोसिन, ट्रोपोनिन गलत हो गया, ट्रोपोमायोसिन तो हो ही नहीं सकता और एक्टोमायोसिन तो हो ही नहीं सकता। तो सही आंसर हमें फर्स्ट ऑप्शन में मिल गया, इसलिए 111 का करेक्ट ऑप्शन हो गया फर्स्ट ऑप्शन। आगे चलते हैं, सॉल्यूशन को ज्यादा लंबा नहीं करेंगे, आप लोगों के पास भी टाइम नहीं है, तो बस आपको ये पता हो जाना चाहिए कि क्वेश्चन कहाँ से लिया हुआ है, अगर कंफ्यूजन है तो क्लियर हो जाना चाहिए। चलिए अब देखो इस क्वेश्चन में हो सकता है कई लोगों की गलतियाँ हो, ध्यान से समझना। ये होता है कि आपको क्वेश्चन पढ़ना चाहिए अच्छे से। किसका अपोजिट डायरेक्शन में पूछ रहा है? फिल्ट्रेट का पूछ रहा है आपसे, ये ब्लड का नहीं पूछ रहा, किसका पूछ रहा है? फिल्ट्रेट का पूछ रहा है। तो फिल्ट्रेट का अगर आप देखोगे फ्लो, तो ये हेनले लूप में अगर हम देखें तो ये डिसेंडिंग लिम्ब हो गया और ये वाला कौन सा हो गया? असेंडिंग लिम्ब हो गया। डिसेंडिंग लिम्ब में तो फिल्ट्रेट डिसेंड जा रहा है और असेंडिंग लिम्ब में ऊपर की तरफ जा रहा है, तो अपोजिट डायरेक्शन में हो गया हेनले लूप की दोनों भुजाओं में या two limbs of Henle loop. और वहीं हम वासा रेक्टा को देखें तो वासा रेक्टा में तो फिल्ट्रेट का नहीं है, वो किसका है? वासा रेक्टा में ब्लड का अपोजिट डायरेक्शन में फ्लो है, और पूछा किसका है? फिल्ट्रेट का पूछा है। इसलिए 112 में कहीं कुछ देखने की जरूरत ही नहीं है, पहला ऑप्शन ही क्या हो गया? करेक्ट आंसर हो गया। तो अपोजिट डायरेक्शन में फिल्ट्रेट का फ्लो किसमें है? फर्स्ट ऑप्शन में ही आपका सही आंसर हमें मिल जाता है। आगे चलते हैं, ये बहुत ही आसान सा क्वेश्चन है। अमोनोटेलिज्म किसको, किसके सिक्रेशन को कहते हैं? अमोनिया के। जो यूरिया सिक्रेट करे यूरियोटेलिज्म, जो यूरिक एसिड सिक्रेट करे यूरिकोटेलिज्म, जो अमोनिया सिक्रेट करे वो क्या कहलाएगा? अमोनोटेलिज्म। इसी वजह से सही आंसर कौन सा हो गया इसमें? Ammonia is the correct answer. ठीक है, ammonotelism is the process of excreting ammonia. ठीक है, आगे चलते हैं।
तो देखिए स्वेट ग्लैंड के सिक्रेशन की बात हो रही है, तो आपने पढ़ा भी होगा कि जो स्वेट ग्लैंड है वो क्या-क्या सिक्रेट करती है। यूरिया भी करती है, सोडियम क्लोराइड भी करती है, लैक्टिक एसिड भी करती है, पर कैल्शियम कार्बोनेट तो स्वेट ग्लैंड करती नहीं है। तो मुझे नहीं लगता कि शायद ये जितने भी लोगों ने दंगल दिया होगा उनमें से किसी का गलत हुआ होगा। कैल्शियम कार्बोनेट का तो सवाल ही पैदा नहीं होता। जिसने एनसीईआरटी ढंग से पढ़ी है, ये वो पॉइंट है जो हम लोग थोड़ा सा नजरअंदाज कर देते हैं। पढ़ने वालों ने तो अच्छे से पढ़ी होगी, पर देखिए आप नजरअंदाज मत कीजिए, एक एक लाइन पे फोकस कीजिएगा जब भी एनसीईआरटी पढ़े, 100% फोकसनेस से पढ़े। तो इसीलिए इसमें करेक्ट आंसर कौन सा हो जाएगा, फर्स्ट ऑप्शन की स्वेट ग्लैंड ये प्रोड्यूस नहीं करती। देखो ये क्वेश्चन भी बहुत ही आसान सा क्वेश्चन है, मुझे नहीं लगता किसी का गलत हुआ होगा। आपको इनमें से आइडेंटिफाई करना है कि राइट एट्रियम कौन सा है, राइट वेंट्रिकल कौन सा है, लेफ्ट एट्रियम कौन सा है, लेफ्ट वेंट्रिकल कौन सा है। तो देखो शरीर के अंगों से रक्त, यानी कि बॉडी पार्ट से जो ब्लड आएगा वो ऑब्वियसली किसके अंदर आएगा, राइट एट्रियम में आएगा। राइट एट्रियम से ट्राइकस्पिड वॉल्व से वो ब्लड किसमें चला जाएगा, आपके राइट साइड की वेंट्रिकल में चला जाएगा। राइट वेंट्रिकल से फिर कौन निकलेगी, पल्मोनरी आर्टरी। पल्मोनरी आर्टरी किसको देगी, लंग्स को। लंग्स से वो ब्लड किसमें कलेक्ट होगा, पल्मोनरी वेन के थ्रू, लेफ्ट एट्रियम में। लेफ्ट एट्रियम से बाइकस्पिड वॉल्व के थ्रू किसमें आएगा, लेफ्ट वेंट्रिकल में। तो एक्स पे, डब्ल्यू पे, वाई पे, जेड पे, यही तो हमसे पूछा है। तो देखो डब्ल्यू पे राइट एट्रियम है, राइट एट्रियम यहां पर भी है और डब्ल्यू पे राइट एट्रियम यहां पर भी है। ये दोनों ऑप्शंस तो हो जाते हैं गलत, ठीक है। आरवी एलवी दे दिया गलत। आगे देखते हैं एक्स पे राइट वेंट्रिकल, तो एक्स पे तो लेफ्ट एट्रियम दे रखा है इसमें, तो ये हो गया गलत। एक्स पे राइट वेंट्रिकल, वाई पे लेफ्ट एट्रियम, जेड पे लेफ्ट वेंट्रिकल। तो सही आंसर कौन सा हो गया हमारा, सेकंड ऑप्शन जो है वो हमारा करेक्टली सही तरह से बता रहा है। सही आंसर कौन सा हो गया, सेकंड ऑप्शन। चलिए आगे चलते हैं। देखिए ये बिल्कुल बहुत आसान सा क्वेश्चन है, आपको बताना है कि किस तरह से कंडक्शन होती है। इसमें एक और चीज रिवाइज कर लो, जो लोग जिन्हें थोड़ा सा आइडिया नहीं है। इस तरह से अगर हम लोग हार्ट की बात करें बच्चों, तो देखो ठीक है, तो यहां पर जो ऐसे नोड होता है, देखो ऐसे नोड कहां पर मिलेगा आपको, यहां पर तो मिलेगा ऐसे नोड, यहां पर मिलेगा एवी नोड, इस इंटरवेंट्रिकुलर सेप्टम पे मिलेगा बंडल ऑफ हिल्स, और ये ऐसे चल करके आगे डिवाइड हो जाएगा किसमें, पुरकिंजे फाइबर्स में। तो ये कौन सा नोड है, ऐसे नोड। ऐसे नोड कौन है, पेसमेकर। सबसे ज्यादा एक्शन पोटेंशियल की वेव वही बनाता है। लोकेशन क्या है, right upper right corner of right atrium. AV node की लोकेशन क्या है, लोअर Lower left corner of right atrium, ठीक है। तो ये एसए नोड हो गया, ये कौन सा नोड हो गया? एवी नोड हो गया। इसके बाद में ये कौन हो गया? बंडल ऑफ हिज, और लास्ट में ये कौन हो गए? पुरकिंजे फाइबर्स। तो आपसे कंडक्शन का ऑर्डर पूछा है, कहां से कहां स्टार्ट होगा। तो ऑब्वियसली एसए नोड, एसए नोड से एवी नोड, एसए नोड किस पर दे रखा है हमें? डी पर दे रखा है। एसए नोड से एवी नोड, एवी नोड किस पर दे रखा है हमें? ए पर दे रखा है। वहां से bundle of His, bundle of His हमें कहां पर दे रखा है? बी पर दे रखा है। और बंडल ऑफ हिज से कहां पर? पुरकिंजे फाइबर, यानी डी ए बी सी। तो डी ए बी सी कहां पर आ गया? ये रहा फोर्थ ऑप्शन पे डी ए बी सी आ गया। बाकी इनमें कहीं पे कोई भी मैच द फॉलोइंग में नहीं बैठेगा, आ, कोई भी मैच नहीं बैठेगा, इसलिए सही आंसर हमें कहां पे मिल गया? Fourth option is the correct answer. देखिए अधिकतम प्रतिशत CO2 का ट्रांसपोर्ट, CO2 का ट्रांसपोर्ट तीन तरह से होता है, ठीक है। किस किस फॉर्म में होता है? प्लाज्मा में डिसॉल्व फॉर्म में होता है, और किस फॉर्म में होता है? कार्बो कार्बामिनो हीमोग्लोबिन के फॉर्म में होता है, और किस फॉर्म में होता है? बाइकार्बोनेट के फॉर्म में होता है, ठीक है। तो कार्बन डाइऑक्साइड का मैक्सिमम जो ट्रांसपोर्ट होता है वो किसकी फॉर्म में होता है? बाइकार्बोनेट आयंस की फॉर्म में होता है, ठीक है ना। सबसे ज्यादा बाइकार्बोनेट आयंस की फॉर्म में होता है, लगभग 70%, और फिर 20 टू 25% कार्बामिनो हीमोग्लोबिन की फॉर्म में, और बिल्कुल मिनिमम जो है 5 टू 7 वो आपका किसके थ्रू होता है? प्लाज्मा में डिसॉल्व स्टेज में होता है। तो यही पूछा है कि परसेंटेज पूछा है, परसेंटेज से कंफ्यूज कर दिया, यानी मैक्सिमम CO2 किसके थ्रू ट्रांसपोर्ट होती है। तो आंख बंद करके ऑप्शन लगा सकते हो, आंख बंद करके लगाना मत, पर गलत टिक हो जाएगा, सही ओएमआर भरनी है। तो इसमें सही आंसर कौन सा हो जाएगा आपका? Bicarbonate ions. Third option is the correct answer. आगे चलते हैं। अब देखो ये क्वेश्चन है, इसका कंसेप्ट सीख लो, जिनको नहीं पता वो आज ढंग से सीख लो। देखो ये एग्जैक्टली में क्या है, हीमोग्लोबिन और ऑक्सीजन, ठीक है। हीमोग्लोबिन और ऑक्सीजन यानी हीमोग्लोबिन का क्या प्यार, किसके लिए प्यार? ऑक्सीजन के लिए प्यार। इस प्यार को हम कहते हैं एफिनिटी फॉर ऑक्सीजन, यानी कि ऑक्सीजन के लिए बंधुता, ठीक है, ता है ये बंधुता, ऑक्सीजन के लिए बंधुता, ठीक है। अब इस प्यार को कम करवाने वाले तो दुश्मन कहलाएंगे, इस प्यार को बढ़ाने वाले दोस्त कहलाएंगे। यानी कि वो कैरेक्टर्स जो एफिनिटी को डिक्रीज करेंगे वो एनिमी फैक्टर्स हैं, जो फैक्टर्स एफिनिटी को बढ़ाएंगे वो फ्रेंड फैक्टर्स हैं।
एनिमी फैक्टर्स कौन कौन से हैं? अगर CO2 का पार्शियल प्रेशर ज्यादा है तो ये एनिमी फैक्टर हो गया, H plus ion concentration ज्यादा है तो ये एनिमी फैक्टर हो गया, टेम्परेचर ज्यादा है तो ये एनिमी फैक्टर हो गया, पीएच कम है तो ये एनिमी फैक्टर हो गया, ऑक्सीजन का पार्शियल प्रेशर कम है तो ये एनिमी फैक्टर हो गया। वहीं फ्रेंड फैक्टर्स कौन कौन से हो जाएंगे? CO2 का पार्शियल प्रेशर कम होना फ्रेंड फैक्टर हो गया, टेम्परेचर का कम होना फ्रेंड फैक्टर हो गया, हाइड्रोजन आयन की कंसंट्रेशन कम होना फ्रेंड फैक्टर हो गया, ऑक्सीजन का पार्शियल प्रेशर ज्यादा होना फ्रेंड फैक्टर हो गया, पीएच ज्यादा होना फ्रेंड फैक्टर हो गया। तो enemy factor, friend factor. Enemy हमेशा झुकाने का काम करता है और दोस्त हमेशा उठाने के काम करते हैं। बस ये ट्रिक समझ लो, दुश्मन झुकाएंगे और दोस्त उठाएंगे, ठीक है। तो देखो अगर हम लोग इस तरह से देखें तो ऑक्सीजन डिसोसिएशन कर्व की बात कर रहा है ये स्टूडेंट्स, तो ऑक्सीजन डिसोसिएशन कर्व में इस तरफ तो हम लोग क्या ले लेते हैं, हीमोग्लोबिन की परसेंटेज सैचुरेशन, और इस तरफ हम लोग क्या ले लेते हैं, PO2, ठीक है। और यहां पे हमारा नॉर्मल सा सिग्मोइड कर्व बन जाता है। अब ये है एक्स एक्सिस और ये है वाई एक्सिस। मान लो कि ये ग्राफ एक्स एक्सिस की तरफ शिफ्ट हो तो इसको तो हम कहते हैं राइट शिफ्ट, और इधर की तरफ शिफ्ट हो तो इसको हम कहते हैं लेफ्ट शिफ्ट। अगर दोस्त प्रेजेंट है तो झुकेगा नहीं, अगर फ्रेंड प्रेजेंट है तो पुष्पा का डायलॉग याद रख लेना, झुकेगा नहीं, फ्रेंड फैक्टर है तो उठेगा। यानी कि जो फैक्टर्स एफिनिटी को बढ़ाएंगे तो ग्राफ किस तरफ शिफ्ट होगा, लेफ्ट की तरफ, और अगर दुश्मन फैक्टर्स हैं तो ये एफिनिटी को क्या करेंगे, घटाएंगे, तो ग्राफ किस तरफ शिफ्ट होगा, राइट की तरफ। तो क्वेश्चन में क्या पूछा है कि ऑक्सीजन डिसोसिएशन कर्व अगर राइट की तरफ शिफ्ट हो रहा है, राइट की तरफ शिफ्ट हो रहा है मतलब कौन मौजूद है, एनिमी फैक्टर्स, और एनिमी फैक्टर्स हैं तो ये ऑक्सीजन और हीमोग्लोबिन की शादी को तोड़ना चाह रहे हैं, मतलब कि उनके प्यार को घटा रहे हैं, मतलब कि एफिनिटी को डिक्रीज कर रहे हैं, इसीलिए सही आंसर घटेगी या फिर क्या हो जाएगी, डिक्रीज हो जाएगी। और अगर लेफ्ट की तरफ पूछता तो फिर आंसर क्या हो जाता, इंक्रीज हो जाएगी। टेक्निकल तरीके से हम देख सकते हैं, अगर हम कोई भी एक पॉइंट यहां पर मान ले परसेंटेज हीमोग्लोबिन सैचुरेशन का, तो इस पर तो देखो इतने पर ही हमें मिल गया, और इस वाले पर हमें इतने पे मिल गया, और इस पर देखें तो इतने में मिल गया। जो राइट की तरफ है उसमें हमें इतना परसेंट सैचुरेशन करने के लिए ज्यादा पार्शियल प्रेशर लगाना पड़ रहा है, जो लेफ्ट की तरफ है हमें इतना हीमोग्लोबिन सैचुरेट करने के लिए कम पार्शियल प्रेशर लगाना पड़ रहा है। तो ये टेक्निकल तरीके से जिनको ग्राफ अच्छे से पता होगा उनका क्वेश्चन कभी गलत नहीं जाएगा। तो इस क्वेश्चन में सही आंसर हो गया हमारा सेकंड ऑप्शन डिक्रीज्ड। आगे चलते हैं।
ये बहुत बिल्कुल एकदम फैक्ट क्वेश्चन है, किसी का गलत नहीं होगा। Maximum volume of air a person can inspire after a forced expiration, मतलब मैंने फोर्स्ड एक्सपिरेशन किया, मैंने फोर्सफुल एक्सपिरेशन किया तो मेरी ईआरवी को भी मैंने बाहर निकाल दिया। अब मैं मैक्सिमम कौन-कौन सी वॉल्यूम को ले सकता हूं, तो मैंने जो ईआरवी बाहर निकाली है उसे ले सकता हूं, प्लस टाइडल वॉल्यूम को ले सकता हूं, और मैं अगर फोर्सफुल इंस्पिरेशन करूं तो मैं किसे और ले सकता हूं, आईआरवी को ले सकता हूं। तो इनका जो टोटल है किस किस का, ERV plus TV plus IRV, इन तीनों का टोटल क्या कहलाता है आपका वाइटल कैपेसिटी, यानी कि जैविक क्षमता। और अगर मैं इसमें रेजिडुअल वॉल्यूम जोड़ दूं तो ये बन जाएगा टोटल लंग कैपेसिटी। तो यहां पर आपसे किसके बारे में पूछा है, वाइटल कैपेसिटी के बारे में पूछा है, इसलिए आंसर यहां पर सही आंसर कौन सा हो गया, second option is the correct answer. आगे चलते हैं, आपसे मोनोफायोडोंट के डेंटल फॉर्मूला के रिगार्डिंग क्वेश्चन है। तो मोनोफायोडोंट, मोनोफायोडोंट टीथ होते कौन कौन से हैं, देखो मोनोफायोडोंट, मोनोफायोडोंट जिन्हें हम हिंदी में कहते हैं एक बार दंती, यानी कि जो लाइफ टाइम में एक ही बार आए, वो कौन कौन से होते हैं, एक तो होता है प्री मोलर्स, और कौन से होता है लास्ट मोलर। और डेंटल फॉर्मूला में हम एक तरफ के हाफ जॉ में अपर जॉ और लोअर जॉ की बात करते हैं, तो एक तरफ प्रीमोलर कितने होते हैं, दो, और मोलर कितना है जो मोनोफायोडोंट है वो कितना है, एक। तो अगर हम इसमें से ऑप्शन छाटें तो zero zero two one, zero zero two one हमारा यहाँ पर सही आंसर बन जाएगा, यानी कि दो प्रीमोलर और एक लास्ट मोलर, दो प्रीमोलर और एक लास्ट मोलर, ये लाइफ में एक ही बार आते हैं, इसलिए ये हमारे कौन से टीथ हो गए, मोनोफायोडोंट टीथ हो गए। आगे चलते हैं, देखिए ये बहुत आसान सा क्वेश्चन है। बाइल जूस और पेनक्रियाटिक जूस को एक कॉमन डक्ट ड्यूडेनम में ले जाती है, उसका नाम क्या है, उस डक्ट का नाम है हेपेटोपैनक्रियाटिक डक्ट, और उस डक्ट पे जो स्पिंक्टर लगा हुआ होता है उसको हम बुलाते हैं स्पिंक्टर ऑफ ओडी। तो इसके अकॉर्डिंग किसी का भी गलत नहीं हुआ होगा, यकृत अग्नाशयी नलिका हेपेटोपैनक्रियाटिक डक्ट जो है वो कॉमन डक्ट है जो किसमें ओपन हो रही है, ड्यूडेनम में ओपन हो रही है, इसलिए सही आंसर क्या हो गया, first option is the correct answer. आगे चलते हैं, देखिए जो स्टोमक है उसमें गैस्ट्रिक एसिड का सीक्रेशन कौन करता है, गैस्ट्रिक एसिड का सीक्रेशन कौन करेंगे, पैराइटल सेल या ऑक्सेंटिक सेल। और जो एंजाइम्स हैं जिन्हें जाइमोजेंस कहते हैं, पेप-, पेप्सिनोजन हो गया, प्रोरेनिन हो गया, इनका सीक्रेशन कौन करेंगे, पेप्टिक सेल करेंगे, या फिर जिन्हें हम चीफ सेल के नाम से भी जानते हैं। तो हमें यहाँ पर एग्जैक्टली करेक्ट आंसर मिल गया फर्स्ट ऑप्शन में ही कि पैराइटल सेल ही सीक्रेशन करेंगे, तो आगे कुछ देखने की जरूरत ही नहीं है। तो 122 भी एकदम फ्लैट क्वेश्चन है, सही आंसर कौन सा हो जाएगा, ऑप्शन नंबर 1।
कॉकरोच के हार्ट में कितने चैम्बर होते हैं? तो ध्यान रखना कॉकरोच के हार्ट में थर्टीन चैम्बर, थर्टीन चैम्बर्स होते हैं और ट्वेल्व पेयर एलेरी मसल्स वहां पर लगी होती है। और क्या याद रखना है, कॉकरोच के दिल पे अगर क्वेश्चन आ जाए तो कॉकरोच के दिल पे आपको अगर क्वेश्चन पूछा जाए तो एक चीज और ध्यान रखना कि कॉकरोच का जो हार्ट होता है ना वो कहां पर प्रेजेंट होता है, उसकी लोकेशन ध्यान रखना आप लोग। एक तो इस पे एग्जाम में क्वेश्चन पूछा जा सकता है। कॉकरोच के हार्ट की जो लोकेशन है वो उसकी डोर्सल साइड पे होता है। कॉकरोच एक नॉन कॉर्डेट है। नॉन कॉर्डेट्स के अंदर हमने देखा था, एनसीईआरटी ने भी जो डिफरेंसेस बता रखे हैं, कॉर्डेट्स में जो हार्ट होता है वो वेंट्रल साइड पे होता है आगे की तरफ, और जो नॉन कॉर्डेट्स होते हैं उनमें हार्ट कहां पर होता है, बैक साइड यानी कि डोर्सल साइड पर होता है। तो इसलिए अगर हम लोग लोकेशन देखें तो mid line of dorsal side, यहां पर एक लार्ज साइज की ब्लड वेसल होती है जिसी में हार्ट का मॉडिफिकेशन हो जाता है, इसलिए सही आंसर कितने चैम्बर पूछे हैं, थर्टीन चैम्बर। और इनसे रिलेटेड मसल्स पूछता जिन्हें हम एलेरी मसल कहते हैं, तो आंसर चला जाता है ट्वेल्व पेयर। इन चैम्बर्स में ऑस्टिया होते हैं, एक इस तरफ और एक इस तरफ, जहां से हीमोलिम्फ अंदर आता है और कॉकरोच में जो फ्लो होता है हीमोलिम्फ का वो पोस्टीरियर से एंटीरियर की तरफ होता है। ये हार्ट जो है इनके चैम्बर्स उस हीमोलिम्फ को हेड वाले साइनस में पंप करते हैं, तो इसलिए करेक्ट ऑप्शन हमारा कौन सा हो गया students, thirteen chambers is the correct answer. देखिए नर कॉकरोच में शुक्राणुओं के समूह को bundle of sperms in male cockroach, male cockroach में जो स्पर्म्स का बंडल होता है उसे हम स्पर्मेटोफोर कहते हैं। मेल कॉकरोच स्पर्मेटोफोर को रिलीज करता है फीमेल के जेनिटल पाउच में, वहां से स्पर्मेटोफोर निकल के ऊपर स्पर्मेथिका में चले जाते हैं। उधर से ओवेरियोल में, हर ओवेरियोल में एक अंडा होता है, ओवेरियोल से आठ इधर आए, आठ इधर आए, यानी सिक्सटीन ओवम आ गए। उनके ऊपर से स्पर्मेथिका से स्पर्म्स आते हैं और इंटरनल फर्टिलाइजेशन होता है। फिर इन्हें कैप्सूल में रख दिया जाता है, उस कैप्सूल का नाम होता है ऊथिका। और अगर आपको ध्यान हो एनसीईआरटी में साफ लिखा हुआ है कि एक फीमेल कॉकरोच नौ से दस ऊथिका का फॉर्मेशन करती है और हर ऊथिका में चौदह से सोलह अंडे पाए जाते हैं। कौन से वाले? फर्टिलाइज्ड एग पाए जाते हैं। तो यहाँ इतना नहीं पूछा, यहाँ पूछा है कि स्पर्म्स का जो बंडल होता है मेल कॉकरोच में उसे क्या कहते हैं? उसे हम लोग कहते हैं शुक्राणुधर हिंदी में और इंग्लिश में कहते हैं स्पर्मेटोफोर। तो सही आंसर कौन सा हो गया? Fourth option is the correct answer. वसा का संग्रहण करने वाला यानी fat storing adipose connective tissue किसका मॉडिफिकेशन है? तो लूज कनेक्टिव टिश्यू का या एरियोलर कनेक्टिव टिश्यू का मॉडिफिकेशन है, जिनमें एडिपोसाइट्स के नंबर क्या हो जाते हैं, ज्यादा हो जाते हैं। तो इसलिए आंसर इसमें भी कहीं कुछ सोचने की जरूरत नहीं है। करेक्ट ऑप्शन कौन सा हो गया हमारा? First option is the correct option.
तो देखिए क्वेश्चन नंबर 126 क्या बोल रहा है कि सिमिलरिटी बतानी है आपको किसके बीच में, सरल घनाकार उपकला और सरल शल्कीय उपकला। तो दोनों में शेप अलग है, शल्कीय में फ्लैट है, चपटी कोशिकाएं हैं, और घनाकार में कैसी हैं, क्यूब के जैसी सेल्स हैं। तो इनमें अगर हम सिमिलरिटी की बात करें तो दोनों की दोनों जो लेयर होती हैं, दोनों की दोनों जो यहाँ पे नाम दे रखे हैं, उनमें एक चीज कॉमन है, सिंपल। और सिंपल का मतलब होता है सिंगल लेयर। तो दोनों की दोनों कैसे होंगे, एक परतीय होंगे, यानी यूनिलेयर्ड होंगे। इसीलिए इसका सही आंसर कौन सा चला गया, फर्स्ट ऑप्शन। देखिए आपको क्या बताना है, पोस्ट फर्टिलाइजेशन इवेंट बताना है। पोस्ट फर्टिलाइजेशन यानी फर्टिलाइजेशन के बाद में होने वाला इवेंट। तो फर्टिलाइजेशन के बाद में होने वाला इवेंट, तो देखिए maturation division in primary oocyte यानी फर्स्ट बोल रहा है, तो फर्स्ट वाला तो कहां होगा, फर्टिलाइजेशन से पहले होगा। सेकंड में ऊगोनिया दे दिया, देखो मैचुरेशन डिवीजन सेकंड, तो डिवीजन ऑफ जो सेकंड है वो क्या है, ऊगोनिया शब्द दे दिया। ऊगोनिया नहीं, सेकेंडरी oocyte होता तो फिर भी स्पर्म की एंट्री से भी अगर हम फर्टिलाइजेशन मान लेते तो कह देते कि चलो ये पोस्ट फर्टिलाइजेशन हो गया, पर ऊगोनिया दे दिया तो ये क्वेश्चन गलत हो गया, मतलब ये ऑप्शन गलत हो गया। ब्लास्टोसिस्ट का फॉर्मेशन, तो ब्लास्टोसिस्ट तो कब बनेगी, फर्टिलाइजेशन के बाद ही बनेगी ना ब्लास्टोसिस्ट तो, तो इसीलिए पोस्ट फर्टिलाइजेशन इवेंट जो है वो एग्जैक्टली कौन सा है, third option, formation of blastocyst. ये मोर करेक्ट आंसर भी है, सही आंसर भी है। स्पर्मियोजेनेसिस प्री फर्टिलाइजेशन इवेंट है, ठीक है, यानी स्पर्मियोजेनेसिस यानी जब स्पर्म जो है वो स्पर्म की पर्टिकुलर शेप एक्वायर करते हैं, उस प्रोसेस को हम स्पर्मियोजेनेसिस कह देते हैं। तो करेक्ट ऑप्शन अगर हम देखें 127 में तो हमारा कौन सा हो गया, fourth option is the correct option. आगे आ जाओ, ऑड पहचानना है, ये क्वेश्चन भी काफी बार आ गया होगा, ये इस तरह की क्वेश्चंस काफी बार आ जाते हैं, तो आप अपना कॉन्सेप्ट ध्यान रखना, इसमें केवल यही रिवाइज कर सकते हो। ऐसे ही फीमेल में भी ध्यान रखना किसमें डिप्लॉइड नंबर्स हैं और किसमें हैप्लॉइड नंबर है। तो अगर आप लोग यहाँ पर देखोगे spermatogonia 2n, primary spermatocyte 2n, primordial germ cell 2n, पर स्पर्मेटिड में कितने हो जाएंगे एन, हैप्लॉइड। तो बाकी के तीनों में तो क्रोमोसोम नंबर सेम है, पर अगर स्पर्मेटिड में देखें तो इसमें क्रोमोसोम नंबर अलग है, इसलिए 128 में सही आंसर कौन सा हो गया, फोर्थ ऑप्शन। अब देखो मेनुस्ट्रल फेज के जस्ट बाद कौन सा फेज होता है, menstrual phase is followed by, तो मेनुस्ट्रल फेज के बाद तो सारे फेजेस होते हैं, पर जस्ट बाद कौन सा होता है, तो मेनुस्ट्रल फेज के जस्ट बाद आता है फॉलिकुलर फेज। फिर फॉलिकुलर फेज को हम प्री ओव्यूलेटरी फेज भी कहते हैं, इसमें ईस्ट्रोजन हाई होता है इसलिए हम इसे ईस्ट्रोजेनिक फेज भी कहते हैं। इसके बाद फोर्टीन्थ पे हो जाता है ओव्यूलेशन, उसके बाद जो फेज आता है वो फिक्स होता है 14 डेज का। कैसा भी न्यूमेरिकल आए हमेशा ध्यान रखना कि पोस्ट ओव्यूलेटरी फेज जो है वो फिक्स होता है कितने दिन का, 14 डे का। इसके नाम और कौन कौन से होते हैं, इसे हम ल्यूटियल फेज भी कहते हैं क्योंकि इसमें कॉर्पस ल्यूटियम बन जाता है। सीक्रेटरी फेज भी कहते हैं क्योंकि प्रोजेस्ट्रॉन के कारण यूटेराइन ग्लैंड सीक्रेशन करती है। और प्रोजेस्ट्रॉनिक फेज भी कहते हैं क्योंकि इस फेज का मेन हार्मोन कौन सा है, प्रोजेस्ट्रॉन है। तो मेनुस्ट्रल साइकिल, मेनुस्ट्रल फेज के जस्ट बाद पूछा है, यानी ब्लीडिंग के जस्ट बाद, तो वो कौन सा वाला फेज होता है, follicular phase is the correct answer, यानी पुट्टी की अवस्था। तो सही ऑप्शन कौन सा हो गया 129 में, First option is the correct answer. देखो ये बात यहाँ पे की है आपसे कॉइटस इंटरप्टस मेथड की, यानी कॉइटस इंटरप्टस एक प्रकार का नेचुरल कॉन्ट्रासेप्टिव मेथड है, एक प्राकृतिक जो है वो विधि है। और इसके अंतर्गत क्या होता है, इसके अंदर जो मेल पार्टनर होता है वो इन वो इजैक्यूलेशन के दौरान अगर हम लोग देखें तो अगर इस वाले मेथड को अगर हम एनसीईआरटी के पॉइंट ऑफ व्यू से देखें तो इसमें क्या होता है कि एक इसको हम विड्रॉल मेथड भी कह देते हैं, ठीक है, इसको हम और किस नाम से जानते हैं, विड्रॉल मेथड भी कह देते हैं। इसके अंदर इजैक्यूलेशन से पहले जो इंसेमिनेशन होता है उसे प्रिवेंट करता है, तो मेल पार्टनर जो है वो अपने पेनिस को विड्रॉ कर लेता है। तो इसके अकॉर्डिंग हमें सही आंसर जानने हैं। तो पहला क्या कह रहा है, by avoiding coitus at the time of ovulation. तो ओवुलेशन का कोई आइडिया नहीं होता तो ये ऑप्शन यहाँ पर सेट नहीं होगा, बैठेगा भी नहीं। बाय अवॉइडिंग इंसेमिनेशन, बिल्कुल सही बात है, इंसेमिनेशन को अवॉइड करना जस्ट बिफोर इजैकुलेशन, इजैकुलेशन से जस्ट बिफोर इंसेमिनेशन को अवॉइड करना, इसीलिए मेल पार्टनर पेनिस को विड्रॉ कर लेता है। तो इसमें सही ऑप्शन सेकंड बैठ जाएगा। कॉन्डोम का यूज कर लिया तो ये फिर आर्टिफिशियल के अंदर चला जाएगा। और by avoiding insertion of penis into the vagina, तो ये भी गलत हो जाएगा, इसलिए सही आंसर इसमें कौन सा हो जाएगा, सेकंड ऑप्शन। देखिए मेंडल ने कौन सा ट्रेट स्टडी नहीं किया था, तो मेंडल ने सीड कलर स्टडी किया था, फ्लावर कलर किया था, जो स्टेम लेंथ है वो भी किया था, ये तो आपने टेंथ में पढ़ा होगा, कैपिटल टी स्मॉल टी। पर लीफ का कलर जो है ना वो उसका कोई आइडेंटिफिकेशन मेंडल ने नहीं किया था, वो वैसे भी ग्रीन होता है, तो इसलिए इसमें नहीं किया था पूछा है, तो second option is the correct answer. Genotypic ratio पूछा है किसका, मेंडल का जो लॉ है डोमिनेंस का, उसके एक्सेप्शन का, जिसका नाम क्या है, इनकम्प्लीट डोमिनेंस। तो इनकम्प्लीट डोमिनेंस का जीनोटाइपिक रेशियो कितना होता है, one ratio two ratio one is the correct answer. अब मैं इसको एक्सप्लेन करके आपका टाइम वेस्ट नहीं करूंगा, आपको पता है मेंडल के जितने भी लॉ हैं उनके रेशियो और मेंडल के जो एक्सेप्शंस हैं उनके भी जीनोटाइपिक और फिनोटाइपिक रेशियो आपको पता होने चाहिए। जेनेटिक्स में कम से कम ये रेशियो आपको याद रहने ही चाहिए। इन पर कई बार फ्लैट क्वेश्चन आ जाता है, सीधा रेशियो पूछ लेता है आप लोगों से, तो इसलिए ध्यान रखना nine three three one, three ratio one, ये जितने भी रेशियो हैं उनको थोड़ा सा समराइज करके कहीं कॉपी में लिख लेना ताकि आपका क्वेश्चन गलत ना हो। अगर फ्लैट क्वेश्चन आ जाए, एग्जैक्टली रेशियो पूछ ले इस तरीके का, तो इसमें आंसर कौन सा हो जाएगा, one ratio two ratio one, जो कि हमें फोर्थ ऑप्शन में दे रखा है। ये भी जेनेटिक्स का क्वेश्चन है। इस तरीके का सिंबल किसको शो करता है, अगर ये सिंबल हम देखें पेडिग्री के अंदर तो ये एक नॉर्मल फीमेल को रिप्रेजेंट करेगा, ये डिजीज फीमेल को रिप्रेजेंट नहीं करेगा। किसको रिप्रेजेंट करेगा, 133 में सही ऑप्शन कौन सा हो गया, एक सामान्य महिला यानी सामान्य मादा, नॉर्मल फीमेल। तो इसमें 133 में सही ऑप्शन हो गया हमारा fourth option is the correct answer. Next question की तरफ चलिए। ये जियोलॉजिकल टाइम स्केल की बात कर रहा है। एनसीईआरटी में जो दोनों ग्राफ दे रखे हैं इवोल्यूशन वाले चैप्टर, ग्राफ क्या वो डायग्राम जो दे रखे हैं, एक तो प्लांट्स के इवोल्यूशन को बता रहा है, एक एनिमल्स के इवोल्यूशन को बता रहा है। वहां पर आप देखिए साइड में जियोलॉजिकल टाइम स्केल दे रखी है। तो जियोलॉजिकल टाइम स्केल में हम लोगों ने काफी सारे एरा बनाए, Azoic era, is Archaeozoic, Proterozoic, Paleozoic, Mesozoic, Cenozoic. तो जो अभी जो एरा चल रहा है, अभी जो महाकल्प चल रहा है, वो कौन सा वाला चल रहा है? सीनोजोइक एरा चल रहा है, ठीक है ना। तो यही आपसे पूछा है कि अभी वर्तमान में कौन सा वाला टाइम चल रहा है, तो वर्तमान में सीनोजोइक एरा चल रहा है, और इसीलिए आंसर इसमें कौन सा हो गया? Second option is the correct answer. ये बहुत ही आसान सा क्वेश्चन है। 135 टाइफॉइड की आपसे पूछा है कि टाइफॉइड की जो डायग्नोस्टिक टेक्निक है वो कौन सी है। डायग्नोस्टिक मेथड जो है टाइफाइड का बहुत फेमस है, विडाल टेस्ट। साल्मोनेला टाइफी इसका पॉजिटिव एजेंट हो गया, टाइफॉइड मैरी, मैरी मेलोन, तो वो सब किसके रिगार्डिंग है? टाइफॉइड के रिगार्डिंग। तो ये तो बहुत ही फ्लैट क्वेश्चन है, आपसे पूछा है कि टाइफॉइड को हम कौन से टेस्ट के द्वारा पता लगा सकते हैं, तो कौन सा टेस्ट हो जाएगा, आंसर कौन सा हो जाएगा? Widal test is the correct answer, यानी कि विडाल परीक्षण सही जवाब है। आगे चलते हैं, ये तो था सेट ए जिसमें ज्यादातर क्वेश्चन फ्लैट थे ताकि आपका समय बचे और आपका बस एक बार वो क्वेश्चन आपके सामने आए तो वो टॉपिक जो है आपका थोड़ा सा दिमाग में रिवाइज हो जाए। अब चलते हैं हम सेट बी की तरफ। सेक्शन बी, सेट बी से मेरा मतलब था सेक्शन बी की तरफ हम लोग चल रहे हैं। सेक्शन बी में देखिए पहला क्वेश्चन क्या है, homozygous pure lines in cattle can be obtained by. गोवंश में समयुग्मजी शुद्ध वंशक्रम प्राप्त किया जाता है। तो कहीं ना कहीं ये बात कर रहा है इनब्रीडिंग की, और इनब्रीडिंग में क्या होता है कि एक ही ब्रीड के रिलेटेड एनिमल्स के बीच में ब्रीडिंग कराई जाती है, और जब हम इनब्रीडिंग को लगातार कराते जाते हैं तो जो हमें आने वाली जो नस्लें होती हैं, आने वाली जो बेसिकली जो जनरेशंस होती हैं वो कैसी हो जाती हैं, होमोजाइगस प्योर लाइंस हो जाती हैं। तो अगर जब भी होमोजाइगस प्योर लाइन बनानी हो तो क्या करवाई जाएगी, इनब्रीडिंग, और उसमें किसके बीच में करवाई जाएगी, mating of related animals of the same breed, एक ही नस्ल के संबंधित जंतुओं के मध्य प्रजनन द्वारा, ये इनब्रीडिंग हो गया। सेकंड में एक ही नस्ल के असंबंधित बोल दिया, गलत हो गया। विभिन्न नस्ल बोल दिया, गलत हो गया। विभिन्न प्रजातियों के मध्य बोल दिया, ये भी गलत हो गया। तो देखो आप एक ही नस्ल के असंबंधित के बीच में करवाने की बात हो गई, तो ये कौन सा वाला हो गया आपका, ये हो गया आपका आउटक्रॉसिंग। विभिन्न नस्लों के बीच में करवाने की बात हो गई तो ये हो गया संकरण, यानी कि हाइब्रिडाइजेशन वाला जो मेथड हो गया ना आपका क्रॉस ब्रीडिंग। और विभिन्न प्रजातियों के बीच में, स्पीशीज के बीच में ये हो गया इंटरस्पेसिफिक हाइब्रिडाइजेशन, ठीक है। तो इसमें आपका वो पूरा पार्ट रिवाइज हो जाएगा, तो ध्यान रख लेना। होमोजाइगस प्योर लाइन मतलब एक ही ब्रीड के रिलेटेड एनिमल्स के बीच में ब्रीडिंग।
ये आपका एनसीईआरटी का डायग्राम है। ए वाला तो सर्वाइकल पार्ट है, इसमें कितनी होती है देखो, वर्टिब्री के नंबर पूछा है इसके अंदर आपसे, तो वर्टिब्री के नंबर्स हमें पता है बहुत अच्छे से। ए में आपके कितनी वर्टिब्री होंगी सर्वाइकल रीजन में, सर्वाइकल रीजन में सेवन होंगी। बी वाला रीजन हो गया थोरेसिक रीजन, थोरेसिक रीजन में ट्वेल्व होंगी। सी वाला हो गया लंबार रीजन, इसमें फाइव होंगी। डी वाला हो गया आपका सैक्रल वाला, तो इसमें कितनी होंगी आपके वन, क्योंकि फ्यूज हो जाती है, और कॉक्सीजल में भी कितनी होगी वन। तो इसके रिगार्डिंग अगर हम लोग आंसर देखें तो देखिए सेकंड ऑप्शन में ही सही बैठ रहा है, बाकी यहाँ पे कुछ और हो गया, यहाँ पे कुछ और हो गया, यहाँ पे कुछ और हो गया। सही ऑप्शन हमें कहाँ पे मिल गया स्टूडेंट्स, सेकंड ऑप्शन में हमें हमारा करेक्ट आंसर मिल जाता है। ए में सेवन, बी में ट्वेल्व, सी में फाइव, डी में वन, ई में वन। ठीक है, डी रिप्रेजेंट कर रहा है सैक्रल को, ई रिप्रेजेंट कर रहा है कॉक्सीजियल को, सी रिप्रेजेंट कर रहा है लंबार को, बी रिप्रेजेंट कर रहा है थोरेसिक को, ए रिप्रेजेंट कर रहा है सर्वाइकल को, यानी ग्रीवा क्षेत्र, वक्षीय, कटी, और उस तरीके से सर्वाइकल। ये जो हमारा ह्यूमन में वर्टिब्रल कॉलम का फॉर्मूला है वो सभी को याद होगा, बस वही आपसे पूछा गया है यहाँ पे। ठीक है, देखिए इसमें मैच द फॉलोइंग हमें करनी है। एड्स कौन है? एड्स की बात करें तो एक्वायर्ड इम्यूनो डेफिशिएंसी सिंड्रोम, तो एड्स है सिंड्रोम, तो ए का हो गया एस। एचआईवी कौन है? एचआईवी एक रेट्रोवायरस है, ठीक है, तो यहां पर आ गया पी। रिवर्स ट्रांसक्रिप्टेज क्या है? रिवर्स ट्रांसक्रिप्टेज एक एंजाइम है, तो ये आ गया क्यू। एलाइसा क्या है? एक डायग्नोस्टिक टेक्निक है, तो डी पर आ गया आर, यानी एस पी क्यू आर। तो एस यहां पर केवल एक ऑप्शन में ही दे रखा है, तो सही आंसर कौन सा हो गया? First option is the correct answer. ठीक है, आगे चलते हैं। देखिए रामापाथिकस जो था, आप ऐसे याद रख लो, राम, राम कौन थे? भगवान। तो राम भगवान इंसान मतलब ह्यूमन के जैसे थे, तो इसलिए रामापाथिकस से याद रख लो वो किसके जैसा था? ज्यादा मैन लाइक था। और ड्रायोपिथेकस ज्यादा किसके जैसा था? एप लाइक। तो इसलिए यानी कपि के समान ज्यादा कौन था? ड्रायोपिथेकस। और मानव के समान कौन था? रामापाथिकस। तो ए में क्या आ जाएगा? मनुष्य समान, यानी कि मैन लाइक। और ड्रायोपिथेकस किसके जैसा था? एप लाइक। तो ए में आ गया मैन लाइक, बी में आ गया एप लाइक। तो 139 में हमारा सही आंसर कौन सा हो गया? Second option.
ये देखिए, ये साफ तौर पर एनसीईआरटी में लिखा हुआ है, ये क्या है, मार्सुपियल मैमल्स में एडप्टिव रेडिएशन है। एक कॉमन एंसेस्टर जो था वहां से ये इवॉल्व हुए और अलग-अलग पार्ट्स में ऑस्ट्रेलिया के चले गए और एक पार्ट से निकल के फैल गए। तो ये एक तरीके से किसको शो कर रहा है, डाइवर्जेंट इवोल्यूशन को भी ये शो कर रहा है। तो देखो पहले में कन्वर्जेंट इवोल्यूशन बोल दिया तो गलत हो गया, अपसारी विकास। जीन फ्लो तो ये भी यहां पर सेट नहीं होगा। थर्ड ऑप्शन देखिए, adaptive radiation in Australian marsupial, तो बस हमें यहाँ पर आ, सोचने की जरूरत नहीं है, थर्ड ऑप्शन में ही हमें सही आंसर मिल गया। फोर्थ ऑप्शन में एडप्टिव कन्वर्जेंस, वैसे एडप्टिव कन्वर्जेंस है नहीं। इन प्लेसेंटल मैमल, प्लेसेंटल बोलते ही तो ये पूरी तरह से गलत हो गया। तो सही आंसर हमें देखने को मिले तो थर्ड ऑप्शन में ही हमें सही आंसर मिल जाता है, इसलिए 140 में हमारा सही आंसर कौन सा हो गया, third option is the correct answer. देखिए जब ड्रग को अंतःशिरीय रूप से लिया जाता है तो किन रोगों की होने की संभावना बढ़ जाती है। जब ड्रग्स को इंट्रावेनसली लिया जाता है तो ब्लड के थ्रू जो फैलने वाली बीमारियां हैं वो ट्रांसमिट हो सकती हैं। तो इनमें से सबसे कॉमन जो डिजीजेस जा सकती हैं वो कौन सी हो गई, आपके एड्स हो गया और कौन सी हो गई, हेपेटाइटिस बी हो गया। तो एड्स और हेपेटाइटिस बी जो है वो किस तरह से फैल सकती है, वो इंट्रावेनसली ड्रग एब्यूज के कारण उनके चांसेस क्या हो जाते हैं, बढ़ जाते हैं। और ये दोनों हमें कहां मिल गया, फोर्थ ऑप्शन में हमें पता चल रहा है वन बी और टू बी। तो सही आंसर कौन सा हो गया इसमें, fourth option is the correct answer. देखिए नेत्र की पारदर्शी संरचना यानी कि ट्रांसपेरेंट स्ट्रक्चर को, तो कॉर्निया, आंख बंद कर, आंख बंद करने का मतलब फर्स्ट ऑप्शन जो है कॉर्निया सही आंसर हो रहा है एकदम। स्क्लेरा ये ट्रांसपेरेंट नहीं है, ये तो ओपेक है, आइरिस भी ओपेक है, रेटिना भी ओपेक है। तो ट्रांसपेरेंट स्ट्रक्चर कौन सी है जिसमें से लाइट पार हो जाए, तो वो स्ट्रक्चर कौन सी है, वो स्ट्रक्चर है आपकी कॉर्निया। तो सही आंसर कहां पे हो गया, first option is the correct answer. Sickle cell anaemia, sickle cell anaemia एकदम फ्लैट क्वेश्चन है, ऑटोसोमल रिसेसिव डिजीज है, यानी कि अलिंग अप्रभावी रोग है, इसलिए 143 में सही आंसर कौन सा हो गया, थर्ड ऑप्शन। देखिए सीमन जो है मेल का, इसको देख लो क्वेश्चन को। वैसेक्टोमी हम लोगों ने कराई, वैसेक्टोमी में जो वास डेफरेंस है इसे या तो क्या कर दिया गया, कट कर दिया गया, या फिर इसे क्या कर दिया गया, टाई कर दिया गया। वास डेफरेंस ही टेस्टिस से कहां पर ले जा रही थी शुक्राणुओं को, यानी स्पर्म्स को कहां पे ले जा रही थी, एब्डोमिनल कैविटी की तरफ ले जा रही थी। तो जो एसेसरी रिप्रोडक्टिव ग्लैंड्स है वो तो अपना सीक्रेशन बनाएगी, पर उनमें क्योंकि वास डेफरेंस को हमने काट दिया या बाँध दिया तो उनमें स्पर्म्स प्रेजेंट नहीं होंगे। तो सीमन में क्या नहीं मिलेंगे? स्पर्म्स प्रेजेंट नहीं होंगे, पर जो एसेसरी रिप्रोडक्टिव ग्लैंड्स है उनका सिक्रेशन प्रेजेंट होगा। तो इसीलिए वैसेक्टोमी के बाद नर का वीर्य शुक्राणुहीन होता है, डज नॉट कंटेन स्पर्म्स। तो बस यहीं पे हमें सही आंसर मिल गया। डज नॉट प्रोड्यूस नहीं, प्रोड्यूस तो होगा, सीमन तो प्रोड्यूस होगा, पर उसमें स्पर्म्स नहीं होंगे। फ्रक्टोज, फ्रक्टोज भी होगा, सेमाइनल वेसिकल का सिक्रेशन होगा। इमोटाइल स्पर्म्स नहीं, इमोटाइल मोटाइल कोई से भी स्पर्म्स प्रोड्यूस नहीं होंगे, उसके अंदर पाए नहीं जाएँगे। इसी वजह से यहाँ पर हमारा सही आंसर हो गया फर्स्ट ऑप्शन। देखिए इस वाले फ्लो चार्ट को देखते हैं तो स्पर्म और ओवम आपस में मिलते हैं तो फर्टिलाइजेशन होगा। यहाँ पर बन गया युग्मनज या फिर क्या बन गया जाइगोट। इसमें क्लीवेज हुआ तो क्लीवेज होने के बाद में जो पहली स्टेज बनेगी वो कौन सी बन जाएगी, मोरुला। ठीक है, तो ए पर तो कौन आ गया, मोरुला। मोरुला में आगे डिविजन्स होते गए तो मोरुला के बाद बन गई कौन, ब्लास्टोसिस्ट। और इस ब्लास्टोसिस्ट के अंदर की तरफ तो मिलेगा आपको इनर सेल मास, जिनकी सेल्स को हम लोग क्या कहते हैं, जिनकी सेल्स को हम लोग कहते हैं स्टेम सेल्स कहते हैं, क्योंकि ये किसी भी बॉडी ऑर्गन के अंदर चेंज हो सकती है। और जो कवरिंग मिलेगी, बाहर की जो लेयर मिलेगी, इसमें से जो सेल्स लेयर बना रही हैं वो हो जाएँगी कौन, ट्रोफोब्लास्ट। तो वो कौन सी लेयर हो जाएगी, ट्रोफोब्लास्ट। तो अब हमें सही आंसर लगाना हो तो ए पर मोरुला, बी पर ब्लास्टोसिस्ट और सी पर ट्रोफोब्लास्ट। ए पर मोरुला सही है, बी पर ट्रोफोब्लास्ट दे दिया, ट्रोफोब्लास्ट जो है वो यहाँ पर नहीं होगा, इसलिए फर्स्ट ऑप्शन हो गया गलत। ए पर ब्लास्टोसिस्ट ही दे दिया, नहीं, ए पर तो मोरुला आएगा तो गलत हो गया। ए पर मोरुला, बी पे ब्लास्टोसिस्ट और सी पे ट्रोफोब्लास्ट, ये एकदम एग्जैक्टली सही मैचिंग है। और यहाँ पर ए पर ट्रोफोब्लास्ट दे दिया इसलिए ये भी गलत हो गया। तो इसमें सही आंसर हमें कहां मिल गया, थर्ड ऑप्शन में हमें सही आंसर मिल गया। तो 145 में सही आंसर कहां पे है, थर्ड ऑप्शन। आगे चलते हैं। देखिए कॉकरोच में फोर विंग्स और हाइंड विंग्स कहां से अराइज होते हैं, यानी कि मध्य बेसिकली अग्रपंख और पश्चपंख कहां से निकलते हैं। तो देखो कॉकरोच, कॉकरोच के थोरेक्स में तीन पार्ट होते हैं, उसके वक्षीय में तीन खंड होते हैं, प्रोथोरेक्स, मीजोथोरेक्स और मेटाथोरेक्स। प्रोथोरेक्स से कोई भी पंख नहीं निकलते, तो पहले जो पंख है, पहला जोड़ा जो है पंखों का, फोर विंग्स है, वो निकलेंगे मीजोथोरेक्स से, और दूसरा वाला कहां से निकलेगा, मेटाथोरेक्स से। तो पंख कहां से अराइज होंगे, फोर विंग तो निकलेंगे मीजोथोरेक्स से, और हाइंड विंग्स कहां से निकलेंगे? मेटाथोरेक्स से। तो सही आंसर हमें कहां मिल गया? First option is the correct answer. और वहीं तीनों वक्षीय खंडों में यानी तीनों थोरेसिक सेगमेंट में एक एक जोड़ी टांगे भी निकलती हैं। तो लेग्स की बात करें हम कॉकरोच में तो टोटल लेग्स हो जाती हैं सिक्स, यानी कि कितनी पेयर? थ्री पेयर। और पंखों की बात करें तो टोटल विंग्स हो जाते हैं फोर, जिनमें से कितने? टू पेयर, जिनमें से जो फोर विंग्स हैं वो फ्लाइंग में काम नहीं होते, वो कौन से वाले काम में आते हैं? हाइंड विंग काम में आते हैं। हाइंड विंग्स मेम्ब्रेनस है और वहीं फोर विंग्स कैसे हैं? ओपेक हैं, डार्क हैं, जिन्हें हम टेगमिना या इलाइट्रा भी कहते हैं। ठीक है, तो आंसर हो गया इसमें मीजोथोरेक्स एंड मेटाथोरेक्स। देखिए हार्ट की जो सेल्स हैं, जो हृदय की हैं, उनके अंदर एक स्पेशल एबिलिटी होती है कि वो सिंगल यूनिट के तौर पर कॉन्ट्रैक्ट होती है। तो ये किसकी वजह से होता है? ये होता है उनमें स्पेशल टाइप के जंक्शन पाए जाते हैं जिन्हें हम कहते हैं इंटरकैलेटेड डिस्क, यानी कि अंतःविष्ट डिस्क जो पाई जाती है उनके अंदर, उसकी वजह से उनकी एक साथ संकुचित होने की क्षमता विकसित होती है। इसलिए इसमें सही आंसर चला जाएगा 147 में, third option is the correct answer. देखिए मैच द फॉलोइंग क्वेश्चन है, इसमें हमें ऑप्शंस को मैच करना है। तो देखिए सिंपल स्क्वैमस पूछा है आपसे, तो सिंपल स्क्वैमस पूछा है तो एल्वियोलाई में होता है, ब्लड वेसल्स की इंटरनल लाइनिंग में होता है, तो हमें मैच करना हो तो कौन सा आ जाएगा? देखिए क्यू। फिर क्यूबॉइडल यानी कि घनाकार पूछा है, तो घनाकार जब आ जाएगा तो नेफ्रॉन के जो ट्यूबुलर पार्ट होते हैं जैसे कि पीसीटी हो गया उनमें, तो बी में आ जाएगा आर. स्तंभाकार पूछा है, स्तंभाकार का मतलब होता है कॉल्यूमनार, तो कॉल्यूमनार की अगर हम लोग बात करें तो स्तंभाकार जब पूछा है तो इसका सही आंसर कौन सा हो जाएगा? कॉल्यूमनार किसमें मिलेगा हमें? आमाशय और आंत्र में, यानी कि पी। तो क्यू आर पी, ये गलत हो गया, ये गलत हो गया, ये गलत हो गया। Q R P third option जो है हमारा करेक्ट ऑप्शन है। तो 148 में हमारा सही आंसर कौन सा है? Third option is the correct answer. देखिए एक डायग्राम आपको दे रखा है मसल का, कौन सी मसल है देखते पता चल गया होगा, ये है आपकी स्केलेटन मसल, वॉलेंट्री मसल है, ठीक है। इसके अंदर आपको देखिए रेखित पेशी है, इसमें आपको ट्रांसवर्स बैंड्स मिल रहे हैं, तो वो किसका कैसी होती है? ऐच्छिक पेशी होती है। इनवॉलेंट्री मसल है नहीं, ये अरेखित पेशी है नहीं, बाकी का कोई ऑप्शन यहाँ पे बैठेगा नहीं, इसलिए करेक्ट आंसर इसमें कौन सा हो गया? First option is the correct answer. देखिए ये कॉकरोच की आंखों के रिगार्डिंग यहाँ पर क्वेश्चन है, तो ये देखिए ए पर कौन है? ये ए पर है कंपाउंड आई, जिसकी यूनिट होती है ओमेटीडिया। कंपाउंड आई के अंदर अगर हम लोग बात करें तो जो विजन कंपाउंड आई देती है, यानी कि जो दृष्टि कंपाउंड आई प्रदान करती है, उसमें जो सेंसिटिविटी होती है वो तो कैसी होती है? ज्यादा, पर जो रिजोल्यूशन होता है वो कैसा होता है? कम। तो कैसी होती है? अधिक सुग्राहिता दृष्टि होती है, पर विभेदन कैसा होता है? कम। तो देखो, अधिक सुग्राहिता दृष्टि यानी हाई सेंसिटिव विजन, तो सही बात है एकदम ट्रू। लेस सेंसिटिव विजन नहीं, दोनों तो बातें एक साथ कैसी हो सकती है, तो गलत हो गया। हाई रिजोल्यूशन विजन तो भी गलत हो गया। और पहला और तीसरा बोल रहा है हाई सेंसिटिव और हाई रिजोल्यूशन, नहीं, हाई सेंसिटिव होता है पर लेस रिजोल्यूशन होता है, तो इसलिए सही ऑप्शन इसमें कौन सा हो जाएगा? First option is the correct answer. तो ये स्टूडेंट्स आपके सामने ZOOLOGY के कुछ क्वेश्चंस थे, सभी पार्ट्स को मैंने टच करने की कोशिश करी। तो उम्मीद है कि आप सभी का पेपर बहुत अच्छा गया होगा। तो बिल्कुल कॉन्फिडेंट के साथ में NEET हमें देना है। आपको बस ये फील करना है कि तेरह दंगल CLC करवा रही है अपने कैंपस में और एक दंगल करवा रहे हैं हम ऑल इंडिया लेवल पर। तो अगर आप बिल्कुल NEET का लोड नहीं लेना, NEET नहीं है वो आपके लिए एक दंगल ही है, एक और मेजर टेस्ट है जो आपको सत्रह जुलाई को देना है। तो उम्मीद है सभी लोगों का पेपर बहुत अच्छा हुआ होगा और अगले दंगल के लिए कमर कस लीजिए। धन्यवाद। जय जय CLC.